जीवन का नियम है कि आदमी खाली हाथ ही आया था और खाली हाथ ही जाएगा। जो आज आपका है, कल वो किसी और का होगा। लेकिन इसके बावजूद इतिहास गवाह है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा लड़ाइयाँ सिर्फ ज़मीन को लेके हुई हैं और आज भी कुछ नहीं बदला है। इंडियन सिविल कोर्ट में 66% केसेस Property डिस्प्यूट के हैं, जिनमें से 80% केसेस फैमिली में Property डिस्प्यूट के हैं। अगर आप चाहते हो कि आपके जाने के बाद आपके घर में भी कलेश हो, आपके बच्चे भी Property के लिए एक दूसरे के दुश्मन हो जाएं, तो ये वीडियो यहीं पे बंद कर दीजिए। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपके बच्चे अनिल और मुकेश ना बने, तो ये वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा। आज मैं छह तरीके डिस्कस करूंगा जिससे आप अपनी Property अपने बच्चों को ट्रांसफ़र कर सकते हो अपने जीते जी और अपने जाने के बाद। मैं हर मेथड के advantages, disadvantages, प्रोसेस, क्या उसकी कॉस्ट इन्वॉल्व होगी, क्या उसका टैक्स इम्प्लीकेशंस होगा, ये सभी चीज़ों को डिस्कस करूंगा। आज का वीडियो आपको हेल्प करेगा आपकी inheritance planning करने में और आपको आइडिया देगा कि आपके लिए कौन सा मेथड सही रहेगा property transfer करने का। आज के वीडियो में मैं सिर्फ सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टीज़ को ही डिस्कस करूंगा, मतलब वो प्रॉपर्टीज़ जो आपने अपने पैसों से खरीदी है। मैं खानदानी प्रॉपर्टीज़ जिनका बंटवारा नहीं हुआ है इनको डिस्कस नहीं करूंगा। जो चीज़ आपको मिली ही नहीं है वो आप आगे कैसे दे सकते हो। सेकेंडली, आज का वीडियो मेनली फोकस्ड है टुवर्ड्स property transfer, लेकिन ये मेथड्स आप बाकी सभी असेट्स जैसे बैंक एफडी, स्टॉक्स या म्यूचुअल फंड्स के लिए भी यूज़ कर सकते हो। Hello everyone, I am Rohan Bhardwaj and शुरू करते हैं आज का वीडियो। Inheritance मतलब आपकी विरासत। लोगों को inheritance planning बहुत ही डिफिकल्ट काम लगता है, स्पेशली तब जब उनके दो चार बच्चे हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर मैं ये टॉपिक छेड़ूंगा तो घर में मनमुटाव हो जाएगा, बच्चों के बीच लड़ाइयाँ हो सकती हैं, इसलिए वो ये टॉपिक अवॉइड करते हैं। लेकिन आज का आर्ग्यूमेंट कल भाई बहनों का कोर्ट में जाने से तो बेटर है। प्लस अगर आपने आज क्लैरिटी दे दी तो कल लीगल प्रोसेस और डॉक्यूमेंटेशन में बच्चों का टाइम और एनर्जी दोनों बचेगा। प्लस अगर आपके बच्चे एनआरआई हैं, बाहर रहते हैं या किसी और स्टेट में भी रहते हैं, तो estate planning बहुत ही क्रिटिकल हो जाती है। लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि inheritance planning करनी कैसी चाहिए ताकि बच्चे और पेरेंट्स दोनों के इंटरेस्ट प्रोटेक्टेड रहें। Inheritance planning करने के टाइम पे आपको तीन क्वेश्चंस का आंसर करना होगा। सबसे पहला कि आप कब property transfer करना चाहते हो, मतलब आपके जीते जी या आपके जाने के बाद। दूसरा, आप कैसे property transfer करना चाहते हो, मतलब आप कौन सा मेथड यूज करोगे property transfer का। और तीसरा, आप कितनी property transfer करना चाहते हो। अब आप कैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हो ये डिपेंड करेगा कि आप कितनी और कौन सी property transfer करना चाहते हो। एक अच्छे inheritance प्लान बनाने के लिए आपको ये तीन स्टेप्स फॉलो करने होंगे। Inheritance planning का सबसे पहला स्टेप है अपने बारे में सोचो। जब भी आप प्लान बनाने बैठोगे कि मैं अपने बच्चों को कौन सी property transfer करूं, तो उससे पहले आपको अपने बारे में सोचना है कि मैं कहाँ रहूँगा। अगर कोई Property रेंट पे है तो क्या आपको उस इनकम की ज़रूरत है, तो पहले आपको अपनी नीड्स फिगर आउट करनी है। देखिए, फ्लाइट में भी बोलते हैं कि आप पहले खुद ऑक्सीजन मास्क पहने, उसके बाद में किसी और को हेल्प करें।
तो इसीलिए सबसे पहला स्टेप है कि अपने बारे में सोचो कि मैं कहाँ रहूँगा, मेरा खर्चा कैसे चलेगा, और उसके बाद में ये फिगर आउट करो कि मैं अपने बच्चों को क्या दूंगा। दूसरी चीज़ जो आपको सोचनी है वो ये है कि आपके बच्चों को क्या चाहिए। अब लेट्स से अगर आपके पास मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ हैं तो आपको ये फिगर आउट करना होगा कि कौन सी प्रॉपर्टी किसके काम आ सकती है। आपको ये सोचना होगा कि क्या आपके बच्चे जेन्युइनली इस प्रॉपर्टी में रहेंगे या नहीं रहेंगे, और अगर नहीं रहेंगे तो क्या वो इस प्रॉपर्टी को मैनेज कर पाएंगे। So figure out what your children need. Finally आपको ये सोचना है कि आप अपनी प्रॉपर्टी अपने बच्चों को कब देना चाहते हो, अपने जीते जी या अपने जाने के बाद। अब इंडिया में एक कॉमन फियर है कि अगर मैं जीते जी अपनी प्रॉपर्टी अपने बच्चों को ट्रांसफ़र कर दूं तो एक रिस्क है कि कहीं वो मुझे अपने घर से निकाल ना दे। अब रेमंड्स ग्रुप इंडिया की इतनी बड़ी कंपनी है, उसी एक केस में देख लीजिए कि विजयपत सिंघानिया ने अपने बेटे को अपने सारे असेट्स दे दिए और उनके बेटे ने अपने ही फादर को उन्हीं के घर से निकाल दिया। यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि ये तीनों क्वेश्चंस का आंसर करते हुए बिल्कुल इमोशनल नहीं होना है और प्रैक्टिकली पहले अपने बारे में सोचना है और फिर अपने बच्चों के बारे में। जब आप ये तीनों क्वेश्चंस का आंसर कर दोगे तो उसके बेसिस पे डिसाइड होगा कि आप अपनी प्रॉपर्टी कैसे ट्रांसफ़र करोगे। छह तरीके हैं जिससे आप अपनी प्रॉपर्टी अपने बच्चों को ट्रांसफ़र कर सकते हो। शुरू करते हैं कि आप अपने जीते जी अपने बच्चों को अपनी प्रॉपर्टी कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। इसके चार डिफरेंट मेथड्स हैं। सबसे पहला तरीका है gift deed बनाना। gift deed का मतलब है कि आप अपनी प्रॉपर्टी किसी और के नाम ट्रांसफ़र कर रहे हो purely out of love and affection for that person, और ये प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करने के लिए आपने कोई पैसे नहीं लिए हैं। अगर आपने कोई भी पैसे लिए हैं तो ये gift deed नहीं मानी जाएगी। इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आपके जीते जी ओनरशिप ट्रांसफ़र हो जाती है, और क्योंकि ये एक रजिस्टर्ड डीड है तो इसको फ्यूचर में चैलेंज करना बहुत ही मुश्किल काम है। लेकिन इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज भी यही है कि एक बार प्रॉपर्टी की ओनरशिप ट्रांसफ़र हो गई तो फ्यूचर में इसे दोबारा क्लेम करना, वापस अपने नाम पे करवाना पॉसिबल नहीं है। मैक्सिमम आप डीड के अंदर एक क्लॉज डलवा सकते हो कि जिसको भी आप ये प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर रहे हो वो आपका ध्यान रखेगा, आपके खर्चे पानी का, आपके मेंटेनेंस का रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा। सीनियर सिटीजन्स के राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2007 में maintenance and welfare of parents and senior citizens act को पास किया था। एक्ट ये बोलता है कि अगर आप 60 ईयर से ऊपर हो और आपने अपनी प्रॉपर्टी अपने बच्चों को गिफ्ट कर दी है, और अगर आपके बच्चे आपका ध्यान नहीं रख रहे हैं, आपको परेशान कर रहे हैं, घर से निकाल दिया है, तो आप कोर्ट में gift deed के कैंसलेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो, अपनी प्रॉपर्टी वापस क्लेम कर सकते हो। एक्ट ये भी बोलता है कि अगर आपने डीड में ऐसा कोई क्लॉज नहीं डलवाया है, लेकिन अगर आप एक सीनियर सिटीजन हो तो भी आप जाके अप्लाई कर सकते हो अपनी प्रॉपर्टी वापस लेने के लिए। But in reality court usually आपकी प्रॉपर्टी वापस नहीं करेगा, वो बच्चों को ये बोलेगा कि आप अपने पेरेंट्स का ध्यान रखो।
तो ऑनेस्टली ये एक्ट पेपर पे तो बहुत अच्छा लगता है, बट बहुत ही कम सीनियर सिटीजन्स होंगे जिनको अपने राइट्स के बारे में पता है या जिनके पास में इतनी स्ट्रेंथ है कि वो कोर्ट कचहरी के चक्कर काटे अपनी Property वापस लेने के लिए। सो आइडियली आप जिस घर में रहते हो वो घर आपको कभी किसी को गिफ्ट नहीं करना चाहिए। आप उसके लिए एक will बना सकते हो ताकि आपके रहते हुए उस घर का पूरा कंट्रोल आपके पास ही हो। अगर आपके पास मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ है तो डेफिनेटली आप उसमें से कुछ प्रॉपर्टीज़ गिफ्ट कर सकते हो, लेकिन जिस घर में रहते हो वो कभी किसी को भी गिफ्ट मत करो। gift deed का दूसरा डिसएडवांटेज है कि इसके ऊपर आपको स्टैम्प ड्यूटी चार्जेस पे करने होंगे। gift deed पे स्टैम्प ड्यूटी के चार्जेस वन परसेंट से फाइव परसेंट के बीच में रेंज करते हैं और अगेन ये स्टेट टू स्टेट डिफर करते हैं और इस पे डिपेंड करते हैं कि वो Property आप किसको ट्रांसफ़र कर रहे हो। अगर आप किसी फैमिली मेम्बर को Property transfer कर रहे हो तो स्टैम्प ड्यूटी चार्जेस कम है, लेकिन अगर आप किसी नॉन फैमिली मेम्बर को ट्रांसफ़र कर रहे हो तो चार्जेस ज़्यादा हैं और अगेन ये स्टेट टू स्टेट डिफर करता है। अब आप अगर gift deed की जगह पे एक will बनाते हो और किसी फैमिली मेम्बर को Property देते हो तो इसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी चार्जेस बहुत ही मिनिमम हो जाते हैं। इनफैक्ट कुछ स्टेट्स में तो स्टैम्प ड्यूटी है भी नहीं। अगेन ये स्टेट टू स्टेट डिफर करता है। सो आइडियली अगर आपके पास एक ही Property है तो उसे आपको गिफ्ट नहीं करना चाहिए, उसके लिए आप will बना सकते हो। अगर आपके पास मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ है तो आप उसमें से कुछ प्रॉपर्टीज़ को गिफ्ट की तरह दे सकते हो। दूसरा ऑप्शन है कि आप एक ट्रस्ट बना सकते हो। आप अपने सारे असेट्स उस ट्रस्ट में ट्रांसफ़र कर सकते हो और फिर आपको एक ट्रस्टी अपॉइंट करना होगा जो आपके सारे असेट्स को मैनेज करेगा। ट्रस्ट के दो मेजर disadvantages हैं। सबसे पहला कि एक बार आपने अपनी Property trust में ट्रांसफ़र कर दी तो उसके ऊपर आपका पूरा कंट्रोल खत्म हो गया, आप वापस नहीं ले पाओगे। और दूसरा, ट्रस्ट बनाने में काफ़ी सारा लीगल प्रोसीजर होता है, काफ़ी सारा खर्चा होता है और इसके लिए आपको किसी अच्छे लॉयर को कंसल्ट करना होगा। ट्रस्ट का सबसे बड़ा एडवांटेज है कि प्रोबेट करवाने की ज़रूरत नहीं है। प्रोबेट का मतलब ये है कि जिसने ट्रस्ट बनाया है, जब उनकी डेथ हो जाएगी तो किसी को ये प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है कि सारे असेट्स उनको मिलेंगे। अगर वो ट्रस्ट के मेंबर हैं तो उनको बेनिफिट होगा। अब ट्रस्ट बनाना दो केसेस में एडवाइसेबल है। पहला, जब आपका असेट्स बहुत ज़्यादा हैं, आपके पास बहुत ज़्यादा इस्टेट है, तो बेटर है कि आप किसी प्रोफेशनल की हेल्प लेके अपना एक ट्रस्ट बना लो जिससे सभी मेंबर्स को बेनिफिट हो सके। दूसरा, अगर आपके बच्चे माइनर हैं या फिर विद स्पेशल नीड्स हैं तो एडवाइजेबल है कि आपको ट्रस्ट बनाना चाहिए ताकि एक प्रोफेशनल ट्रस्टी ये इंश्योर करे कि आपके बच्चों को सभी बेनिफिट्स मिल रहे हैं। तीसरा ऑप्शन है कि आप एक settlement deed बना सकते हो। Settlement deed का मतलब है कि सभी पार्टीज अग्री कर रही हैं कि उनको क्या मिलेगा। अब let's say अगर आपके पास मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ हैं तो कंफ्यूजन होगा कि कौन सी Property मैं किसको गिफ्ट करूं। अगर आप ये सारी प्रॉपर्टीज़ will में लिख के जाओगे तो पॉसिबिलिटी है कि फ्यूचर में कॉन्फ्लिक्ट हो। तो बेस्ट तरीका है कि आप सारे बच्चों को एक साथ बिठा के एक अग्रीमेंट पे पहुंच जाओ कि किसको कौन सी Property मिलने वाली है, ताकि फ्यूचर में कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो। अब settlement deed के ऊपर भी आपको स्टैम्प ड्यूटी पे करनी होगी और इसके चार्जेस यूजुअली अराउंड टू परसेंट होते हैं, बट अगेन ये स्टेट टू स्टेट डिफर करते हैं।
फोर्थ ऑप्शन ये है कि आप जिस घर में रहते हो उस घर को छोड़ के आप अपनी बाकी सारी प्रॉपर्टीज बेच दो और बच्चों को कैश दे दो। ये वहाँ पे बेस्ट है जहाँ पे बच्चों के बीच में प्रॉपर्टी की वैल्यू को लेके डिसएग्रीमेंट है। उनको ये लग रहा है कि दूसरे को जो प्रॉपर्टी मिल रही है उसकी वैल्यू ज़्यादा है, तो बेस्ट तरीका ये है कि सभी प्रॉपर्टीज़ को बेचो और उनको कैश दे दो। दूसरा, जब आपके बच्चे अगर इंडिया में नहीं रहते हैं और आपको ये लगता है कि वो कैसे इंडिया आएंगे, कैसे इस प्रॉपर्टी को मैनेज करेंगे, कैसे बेचेंगे, तो बेस्ट है कि आप अपने रहते हुए ही इस प्रॉपर्टी को खुद बेच दो और उनको कैश दे दो। लेकिन जब आप प्रॉपर्टी को बेचते हो तो आपका कुछ एडिशनल खर्चे भी होते हैं, कुछ ट्रांसफ़र चार्जेस होगा, कुछ ब्रोकरेज की कॉस्ट होगी और सबसे बड़ा आपको कैपिटल गेन्स टैक्स पे करना होगा। अब कैपिटल गेन्स टैक्स कैसे काम करता है, कैसे आप इसको सेव कर सकते हो, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, उसका लिंक ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने शेयर किया है। अभी तक हमने डिस्कस किए थे वो तरीके जिनसे आप अपने जीते जी अपनी प्रॉपर्टी अपने बच्चों को ट्रांसफ़र कर सकते हो। लेकिन इंडिया में मेजॉरिटी लोगों के पास सिर्फ एक ही घर होता है और ये बिल्कुल भी एडवाइसेबल नहीं है कि वो अपने रहते हुए इसकी ओनरशिप अपने बच्चों को ट्रांसफ़र कर दें। तो ऐसा कोई अरेंजमेंट चाहिए होगा कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ तो प्रॉपर्टी का कंट्रोल मेरे पास है और मेरे जाने के बाद में वो प्रॉपर्टी मेरे बच्चों को मिल जाए। अब इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका है joint ownership, मतलब आप प्रॉपर्टी अपने स्पाउस अपने बच्चों के साथ joint ownership पे लो। अब इसमें दो प्रॉब्लम है। अगर आप कोई नई प्रॉपर्टी खरीद रहे हो तो, तो उसको आप joint ownership पे ले सकते हो, लेकिन अगर आप कोई प्रॉपर्टी पहले से ही खरीद चुके हो तो joint ownership का कोई सेंस नहीं बनता। दूसरा, ये तभी इफेक्टिव है जब आपका एक ही बच्चा है। अगर आपके दो तीन बच्चे हैं तो आपका शेयर दूसरे जॉइंट ओनर को नहीं मिलेगा, वो आपके सभी क्लास वन लीगल हेयर्स में इक्वली डिवाइड होगा। मतलब वो आपके स्पाउस आपके बच्चों में इक्वली डिवाइड होगा, मतलब फिर से फ्यूचर में कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। तो इस मेथड का बहुत ही लिमिटेड यूज़ है। नेक्स्ट तरीका है कि आप अपनी विल बना सकते हो जिसमें क्लियरली मेंशन्ड होगा कि किसको क्या मिलने वाला है और ये आपके डेथ के बाद में इन्फोर्स हो जाएगी। विल को आप कोर्ट में जाके रजिस्टर भी करवा सकते हो और एक प्लेन पेपर पे लिखी हुई विल बिना किसी रजिस्ट्रेशन के भी इक्वली वैलिड है। विल बनाने का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि सबको क्लैरिटी हो जाती है कि किसको क्या मिलने वाला है, तो फ्यूचर में कॉन्फ्लिक्ट नहीं होते, और अगर विल रजिस्टर्ड है तो इसको कोई ईजिली चैलेंज भी नहीं कर सकता। लेकिन अगर विल रजिस्टर्ड नहीं है तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि लोग बोलेंगे कि ये तो फेक बनाई गई है। अब इंटरेस्टिंगली इंडिया में बहुत ही कम लोग हैं जो अपनी विल बनाते हैं और हिस्टोरिकली मेजॉरिटी प्रॉपर्टी ट्रांसफर्स बिना विल के ही होते हैं। अब अगर आप अपने सभी बच्चों को इक्वल शेयर देना चाहते हो तो आपको कोई विल बनाने की ज़रूरत नहीं है। आपके जाने के बाद में आपके सभी प्रॉपर्टीज़ में आपके सभी बच्चों को इक्वल शेयर मिलेगा।
लेकिन अगर आप किसी बच्चे को कुछ स्पेसिफिकली ज़्यादा देना चाहते हो या फिर जो बच्चा आपके साथ आपके घर में रह रहा है, आप चाहते हो कि ये घर उसे मिल जाए, तो आपको विल बनानी होगी ताकि आप उसका इंटरेस्ट प्रोटेक्ट कर सको। अब अगर विल बनाई है तो property transfer का प्रोसेस क्या होगा, क्या डॉक्यूमेंटेशन चाहिए होंगे, क्या लीगैलिटीज़ इन्वॉल्व होंगी, कितना खर्चा आएगा, और अगर विल नहीं बनाई है तो क्या प्रोसेस होगा, क्या-क्या करना होगा, कितना खर्चा आएगा, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, आपको वो वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। वो आपको कंप्लीट क्लैरिटी देगा कि आफ्टर डेथ property transfer कैसे होती है। यहाँ पे सबका एक कॉमन क्वेश्चन होगा कि जब ये Property मेरे नाम पे ट्रांसफ़र होगी तो मुझे कितना टैक्स पे करना होगा। अब आप कोई भी मेथड सिलेक्ट कर लो property transfer करने का, सबका टैक्स ट्रीटमेंट सेम ही होगा। जब भी ये Property आपके नाम पे ट्रांसफ़र होगी तब आपको कोई भी टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं है। आपकी टैक्स की लाइबिलिटी बनेगी जब आप इस Property को बेचोगे। जब इस Property को बेचोगे तो या तो आपको long term capital gains tax pay करना होगा या तो short term capital gains tax pay करना होगा। और ये डिपेंड करेगा कि ये Property खरीदी कब गई थी, आपके नाम पे कब ट्रांसफ़र हुई है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इंपॉर्टेंट ये है कि जिसने ये आपके नाम पे ट्रांसफ़र की है उसने ये Property कब खरीदी थी, उसके बेसिस पे डिसाइड होगा कि आपको long term capital gains tax pay करना होगा या short term capital gains tax pay करना होगा। अब कैपिटल गेन्स टैक्स कैसे काम करता है और कैसे आप कैपिटल गेन्स टैक्स को सेव कर सकते हो, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, उसका लिंक ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में आप उसको रेफर कर सकते हो। टू समराइज, हमने आज छह तरीके देखे जिससे आप अपनी Property अपने बच्चों को ट्रांसफ़र कर सकते हो। कौन सा मेथड आपके लिए सही रहेगा ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि आपके पास टोटल कितनी Property है और आप कितने लोगों के बीच इसे डिवाइड करना चाहते हो और आप अपना पर्सनल इंटरेस्ट कैसे प्रोटेक्ट करना चाहते हो। मुझे पर्सनली एक रजिस्टर्ड will का ऑप्शन सबसे सेफेस्ट लगता है क्योंकि Property का कंट्रोल मेरे पास होगा और मेरे बाद में मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा लीगल हैसल भी नहीं देखना पड़ेगा। आई होप आपको आज का वीडियो यूजफुल लगा होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स, फैमिली, कलीग्स के साथ में शेयर कीजिए ताकि उनकी भी real estate नॉलेज बढ़े। और अगर आप इंडियन real estate को जेन्युइनली सीखना चाहते हो, समझना चाहते हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं इसी तरीके से इंडियन real estate को कवर करता रहूँगा। That's all for today. Signing off, I am Rohan Bhardwaj. Take care, have fun.